हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं तो अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। आइए आज के लिए लाए हैं आपके लिए सबसे शानदार एक पेपर business statistics, और business statistics का वो भी इंग्लिश मीडियम में है। पेपर फर्स्ट 50 MCQ क्वेश्चन, अर्थात 50 MCQ क्वेश्चंस हैं आपके इस पेपर में। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन दिया गया है, लेकिन एक चीज़ और उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि जो भी हमारा ये लेक्चर सुन रहे हैं, ये MCQ क्वेश्चन के बारे में पढ़ रहे हैं, वो वीडियो को अपने फ्रेंडों में ज़रूर शेयर करेंगे, ठीक ना। तो फटाफट शेयर कर दीजिए, तब स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, एक स्टेटमेंट दिया गया है कि statistics is, statistics is the science of estimated, statistics is the science of estimated and probabilities who statement in this. कहने का मतलब है कि <clears throat> स्टैटिस्टिक्स क्या है, एक अनुमानों और संभावनाओं का क्या है, साइंस है। एस्टिमेटेड और जो संभावनाएँ हम व्यक्त करते हैं उसकी एक इस साइंस कहा गया है। माने स्टैटिस्टिक्स क्या कहा गया है, अनुमानों और संभावनाओं का विज्ञान अर्थात साइंस कहा गया। तो इसके सही ऑप्शन है, कहने का मतलब है कि ये स्टेटमेंट किसने दिया था, वेबस्टर ने कहा था कि बाउले ने कहा था कि बॉडिंगटन ने कहा था कि सेलिगमैन ने कहा था। तो इसका सही ऑप्शन है बॉडिंगटन ने कहा था, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि द फादर ऑफ स्टैटिस्टिक्स, मतलब द फादर ऑफ स्टैटिस्टिक्स मतलब स्टैटिस्टिक्स के फादर कौन है, माने स्टैटिस्टिक्स को खोजने वाले कौन है। ऑप्शन दिया है मार्शल, गॉटफ्राइड एकेनवाल, गाल्टन, बाउले। तो सही ऑप्शन आपका है बी ऑप्शन, गॉटफ्राइड एकेनवाल। ठीक इसी तरह हमारा थर्ड क्वेश्चन है कि meaning of statistics is taken in, meaning of statistics is taken in, माने स्टैटिस्टिक्स का क्या अर्थ है, इसको किस अर्थों में लिया जाता है। प्लूरल के नाम, नाम से लिया जाता है, सिंगुलर के नाम से लिया जाता है, और सिंगुलर और प्लूरल दोनों के नाम से लिया जाता है, बोथ, ठीक ना, या नॉन ऑफ दीज, कुछ भी हो सकता है। तो नॉन ऑफ दीज तो नहीं होगा, सिंगुलर और प्लूरल दोनों के नाम से लिया जाता है। तो सही ऑप्शन इसमें क्या है आपका, ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है फोर्थ नंबर कि स्टैटिस्टिक्स में rightly be called the science of average, this definition is given by, मतलब कहने का मतलब है कि ये स्टैटिस्टिक्स का डेफिनेशन किसने कहा था कि स्टैटिस्टिक्स एक साइंस ऑफ एवरेज है, मतलब औसतों का विज्ञान, ठीक है ना। ये किसने कहा था, बाउले, सिक्रिस, सेलिगमैन एंड बॉडिंगटन। तो सही ऑप्शन इसमें से आपका है बाउले ने कहा था कि स्टैटिस्टिक्स एक औसतों का विज्ञान है, एवरेज का साइंस है, ठीक है।
नेक्स्ट फिक्स फिफ्थ नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि statistics in term of nature is, माने स्टैटिस्टिक्स ये किस तरीके का नेचर है, ये साइंस है कि ये आर्ट है कि आर्ट एंड साइंस बोथ दोनों है या ना इधर है, मतलब कोई नहीं है। तो सही ऑप्शन इसका होगा कि स्टैटिस्टिक्स क्या है, एक साइंस और आर्ट टाइप का ये नेचर है। दोनों ही दोनों ही ऑप्शन सही है, अर्थात ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट हमारा एक और क्वेश्चन है कि the term statistics was use firstly in, मतलब कि स्टैटिस्टिक्स का यूज हम फर्स्ट टाइम, फर्स्ट टाइम कब किए थे? 1741 में, 1759 में, 1749 में, नॉन ऑफ दिस। तो सही ऑप्शन है कि स्टैटिस्टिक्स का सबसे पहले स्टार्टिंग हमारा हुआ था 1749 में, तो सही ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है इन जर्मन स्टैटिस्टिक्स मीन, मतलब जर्मन लैंग्वेज में, जर्मन लैंग्वेज में स्टैटिस्टिक्स को किस नाम से जाना जाता है? तो स्टेटस के नाम से। आगे बढ़ते हैं और कौन-कौन सा ऑप्शन दिए गए हैं भाई इसमें। अगला दिया गया है स्टैटिस्टिका के नाम से, स्टैटिक के नाम से, स्टैटिक क्यू के नाम से। तो सही ऑप्शन इसमें है सेवेंथ का आपका सी, स्टैटिस्टिक के नाम से। लास्ट में के होगा, ये ध्यान रखिएगा, जर्मन लैंग्वेज में लास्ट में स्टैटिक्स में के होगा, सी नहीं होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है statistics is the science of calculation. Statistics is the science of calculation माने स्टैटिस्टिक्स क्या है, एक गणना का विज्ञान है, मतलब काउंटिंग करने का साइंस है। ये किसने कहा था? Yule and Kendall, doctor Boule, King and Waddington. तो सही ऑप्शन इसमें से आपको मिलेगा डॉक्टर बाउले ने कहा था कि statistics is the science of calculation. Next हमारा क्वेश्चन इसमें कह रहा है नाइन्थ नंबर, नाइन्थ नंबर में कह रहा है कि statistics is not a science, statistics is not a science, it is a scientific method, whose statement is this. मतलब स्टैटिस्टिक्स साइंस नहीं है बल्कि एक साइंटिफिक मेथड है। ये किसने कहा था? Crompton and Cowden and Walsh and Roberts, Yule and Kendall and Johnson and Johnson. तो सही इसमें से आपका ऑप्शन होगा क्रॉक्टन एंड काउडेन ने कहा था कि statistics is not science, it is the scientific method. ठीक है। नेक्स्ट है statistics can indicate to. Statistics हमारा किस टाइप का इंडिकेट करता है? तो न्यूमेरिकल स्टेटमेंट इंडिकेट करता है कि स्टैटिकल मेथड करता है कि एबव ऑफ दिस करता है कि नॉन ऑफ दिस करता है। तो सही ऑप्शन है कि स्टैटिस्टिक्स केवल न्यूमेरिकल स्टेटमेंट इंडिकेट करता है, ठीक ना।
एक यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा समझने वाला भी है, वैसे रियल आंसर तो न्यूमेरिकल स्टेटमेंट होगा, लेकिन कुछ राइटर्स के बुक में ये क्वेश्चन का आंसर न्यूमेरिकल एंड स्टैटिकल दोनों मेथड दिए गए हैं, ठीक ना, सभी में नहीं, एक, एक बुक में मैंने देखा था, तो उसके अकॉर्डिंग इसका सही आंसर एबव द दिस, ठीक ना, एबव आप जो भी है दिस, मतलब ये न्यूमेरिकल और स्टैटिकल दोनों मेथड होगा। लेकिन जनरली मैंने क्वेश्चन देखा है कि इसका न्यूमेरिकल स्टेटमेंट ही होता है, ठीक है। बाकी आप अपना बुक से रीड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवेंथ नंबर कि स्टैटिक्स स्टडीज, स्टैटिक्स में किस चीज़ को हम स्टडीज करते हैं, अध्ययन करते हैं, ठीक है ना। सबसे पहले individual units, aggregates, individual units and aggregates and none of these. तो सही इसमें से ऑप्शन क्या होगा, इसमें सही ऑप्शन है इसमें एग्रीगेट का। मतलब कहने का मतलब यहाँ पे कि स्टैटिक्स में जो हम स्टडी करते हैं किसी इंडिविजुअल डाटा का नहीं करते हैं, ग्रुपों में करते हैं, समूहों में करते हैं, एवरेज एग्रीगेट में करते हैं, ठीक ना, न कि कोई इंडिविजुअल डाटा में, क्योंकि इंडिविजुअल डाटा में किसी भी प्रकार का कैलकुलेशन हो ही नहीं सकता। जब तक कई डाटा एक साथ मर्ज नहीं होंगे तब तक स्टैटिकल इंडस्ट्री, स्टडीज होगा ही नहीं। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन कह रहा है the job of statistics is to, the job of statistics is to क्या है, help in classification of data, test of hypothesis और indicate trend behaviour and all of this. तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑल ऑफ दिस, ठीक है। नेक्स्ट है, थोड़ा सा और ऊपर बढ़ा दें इसको। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन कर रहा है कि फंक्शन ऑफ स्टैटिस्टिक्स, मतलब स्टैटिस्टिक्स के फंक्शन कौन कौन से, इसके वर्क कौन कौन से, कार्य कौन कौन से। Collection of data, analysis of data, interpretation of data, all of this. अर्थात सही ऑप्शन है डी, ऑल ऑफ दिस, मतलब ये सब स्टैटिस्टिक्स के फंक्शंस हैं। नेक्स्ट फोर्टी नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि in the development, in the development of statistical method the greatest contribution is that. इसका सही ऑप्शन आपका है of businessman, economics and mathematics. कहने का मतलब इसका है कि आज के स्टैटिस्टिक्स के युग में स्टैटिस्टिक्स का जो हम मेथड यूज़ करते हैं उससे हमें किस चीज़ का डेवलप होता है और इस डेवलप में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसका है, तो मैथमेटिक्स का है। क्योंकि स्टैटिस्टिक्स क्या है, पार्ट ऑफ मैथमेटिक्स। स्टैटिस्टिक्स क्या है, एक पार्ट ऑफ मैथमेटिक्स, मतलब मैथमेटिक्स का ही एक पार्ट है। तो इसमें स्टैटिस्टिक्स में सारे न्यूमेरिकल डाटा को यूज किया जाता है और उसमें सारे कैलकुलेशंस किए जाते हैं, इसलिए ऑफ मैथमेटिशियन इसका यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन नंबर। फिफ्टीन में क्या कह रहा है, 15 में हमारा कह रहा है कि of the following, of the following is considered in a statistical investigation. ठीक है, मतलब जो हम स्टैटिकल इन्वेस्टिगेशंस करते हैं उसका कंसिडर्ड कैसे किया जाता है। सबसे पहले दिया है definition of problem, purpose of investigations and source of information, all of above. तो सही ऑप्शन होगा ऑल ऑफ एबव, क्योंकि स्टैटिकल इन्वेस्टिगेशंस में इस सारे ऑप्शंस उसके कंसिडर किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the object of object and scope of statistical investigation are decided. मतलब कि स्टैटिकल इन्वेस्टिगेशन के स्कोप और ऑब्जेक्ट क्या डिसाइड करते हैं। तो इसमें देखिए क्या क्या ऑप्शंस दिए गए हैं 16 नंबर्स में। पहला दिया है before of compliance of data, after the compliance of data and during the compliance of data and never. तो इसके जो स्टैटिकल इन्वेस्टिगेशन जो है उसके ऑब्जेक्ट और इस और क्या नाम स्कोप डिसाइड जो करते हैं वो before of completion of data, मतलब कि जो हमारा कंप्लेशन ऑफ डाटा से जो पहले होता है, ठीक ना, डाटा कलेक्ट करने से पहले, डाटा को कहीं भी यूज करने से पहले स्टैटिकल इन्वेस्टिगेशन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है 17 नंबर, रुपीस पर किलोग्राम इज। हम जो देखते होंगे कि रुपये पर किलोग्राम के हिसाब से कोई चीज़ हम खरीदते हैं या लेते हैं, वो एक तरह से किस तरह का यूनिट है। तो आपको मैं बता दूं, ये सिंपल यूनिट, एक composite unit, unit of analysis and coefficient. तो सही ऑप्शन इसका होगा कंपोजिट यूनिट। कंपोजिट यूनिट इसलिए रुपीस पर किलोग्राम, ठीक ना, अर्थात रुपीस भी एक यूनिट है और किलोग्राम भी एक यूनिट है, इसलिए एक कंपोजिट इसे बोला जाएगा। नेक्स्ट है 18 number, unit of analysis. Unit of analysis and interpretation includes. इसका सही ऑप्शन कोएफिशिएंट है, रेट है, रेशियो है, ऑल ऑफ दीज है। तो सही ऑप्शन ऑल ऑफ दीज, कि किसी भी यूनिट का एनालिसिस करने के लिए, उसका इंटरप्रिटेशन करने के लिए, इंटरप्रिटेशन करने के बाद से उसमें इंक्लूड किया जाता है, क्या किया जाता है, कोएफिशिएंट, रेट और रेशियो सबको यूज किया जाता है, इसलिए ऑप्शन डी सही। नेक्स्ट है एक मतलब स्टेटमेंट है, एक डेफिनेशन है किसी के द्वारा कहा गया, वो है क्या, There are three type of lies, lies <coughs> demand, lies and statistics, who said this. इसका कहने का मतलब है कि जो झूठ होते हैं, लाइज है, झूठ होते हैं, वो तीन प्रकार के होते हैं, माने थ्री टाइप्स के होते हैं। जो हम झूठ बोलते हैं देखते होंगे, तो स्टैटिक्स में जो झूठ होते हैं, लाइज होते हैं, वो थ्री टाइप्स के होते हैं। वो थ्री टाइप में दे रहा है कि लाइज मतलब एक झूठ, डिमांड लाइज मतलब सफ़ेद झूठ, और स्टैटिक्स मतलब कोई डाटा या समांक। क्वेश्चन हमारा है कि ये स्टेटमेंट, ये डेफिनेशन किसके द्वारा किया गया, कहा गया था? LaGuardia, Huttenlocher, Disraeli and none of this. तो इसका सही ऑप्शन होगा डिजराइली। नेक्स्ट हमारा ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, the main role in development, the main role in development of static method, the main role in development of statistical method is क्या है? Mathematician, economics, scientist and businessman. मतलब कि स्टैटिक्स मेथड का यूज हम डेवलपमेंट के फील्ड में जो करते हैं तो सबसे ज़्यादा इसमें इम्पोर्टेंस रोल किसका होता है? तो वो मैथमेटिशियन का होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्टैटिक्स कैन, स्टैटिक्स का हम कुछ कर सकते हैं क्या? Prove anything, reject of anything and neither proof nor reject and none of these. तो सही आप है प्रूफ एनीथिंग, क्योंकि स्टैटिक्स के जरिए हम किसी भी चीज़ को हम प्रूफ कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Twenty two number question, which is the considered, which is considered for statistical investigation from the following. मतलब कि स्टैटिकल इन्वेस्टिगेशन में हम कंसीडर कैसे करते हैं, किन किन चीज़ों से करते हैं, उसका क्या पर्पज होता है। तो पहला है purpose of investigation, definition of problem, search of investigation and all of this. तो सही है इसमें ऑल ऑफ दिस, ये हमको लग रहा है रिपीटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है in statistical investigation the accuracies, जो स्टैटिकल इन्वेस्टिगेशन में कर, करते हैं तो उसमें एक्यूरेसी होता है, किस टाइप की एक्यूरेसी होती है? Accurate, appropriated, inaccurate and none of these. Inaccurate है। इसमें से सही ऑप्शन आपका क्या दिख रहा है? एप्रोप्रिएटेड, एप्रोप्रिएटेड, ये सही ऑप्शन है।
ट्वेंटी फोर नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि collection of information, collection of information by the investigator is no age. अब देखिएगा, हम कोई भी इंफॉर्मेशन जब कलेक्ट करते हैं तो जो इन्वेस्टिगेटर होता है उसको, उससे वो क्या जानना चाहता है, index number, unit, data and none of this. तो सही ऑप्शन इसमें क्या है, वो यूनिट्स के बारे में जानना चाहता है कि हमने कितने यूनिट्स डाटा को कलेक्ट किया है, उसको कहाँ हम इन्फॉर्म कर रहे हैं, अर्थात उसका इन्फॉर्मेशन के लिए कहाँ यूज कर रहे हैं। फैक्स <clears throat> फिर इसके बाद से है 25 नंबर क्वेश्चन कि the object and scope of statistics, the object and scope of statistical investigation are decided. ये तो भी क्वेश्चन रिपीटेड है, before the compliance of data होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which is the merit of a good questionnaires, मतलब जो क्वेश्चनरी होती है उसके मेन या सबसे अच्छी मेरिट क्या है। क्वेश्चनरी को प्रश्नावली हिंदी में कहा जाता है। तो पर्पज प्रॉपर सीक्वेंस है, प्रॉपर प्लेस है, क्वेश्चन शॉर्ट एंड क्लियर है, एंड ऑल ऑफ these है। तो सही option and all of these होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है sampling is a process of learning about the, जो सैम्पलिंग है इसका जो प्रोसेस लर्निंग में किया जाता है, कैसे किया जाता है, किस प्रकार के पर्पज से किया जाता है। तो 27 नंबर क्वेश्चन हमारा है, पॉपुलेशन को कैलकुलेट करने के लिए सैम्पलिंग का सबसे बेस्ट यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़िए। नेक्स्ट हमारा है कि method, method of investigation is, मतलब इन्वेस्टिगेशन के मेथड कौन-कौन से हैं, census method, sample method, both of the above, none of this. तो ये दोनों मेथड, सेंसस मेथड और सैंपल मेथड, दोनों यूज किए जाते हैं इन्वेस्टिगेशन में। अगला क्वेश्चन है कि essential of a sample is not, मतलब सैंपल के लिए कंपलसरी नहीं है, आवश्यक नहीं है, नेसेसरी नहीं है। पहला है इसमें दिया है रिप्रेजेंटेटिव या रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिवनेस, और दूसरा कहाँ गया, इंडिपेंडेंस और dissimilarity and none of these. तो इसका सही ऑप्शन आपका होगा डिसमिलरिटीज, ठीक है। थर्टी नंबर क्वेश्चन है sample is the representative of, जो सैम्पलिंग का वर्क किया जाता है, सैंपल जो होते हैं इसका रिप्रेजेंट कहाँ हम करते हैं, यूनिवर्स में, इन्वेस्टिगेटर में के द्वारा, डाटा के द्वारा और एडिक्यूसी के द्वारा। तो सही में इसका यूज सैंपल का जो किया जाता है वो आपका पूरे यूनिवर्स में किया जाता है, हर जगह सैम्पलिंग का यूज किया जाता है। Thirty one, thirty one number question हमारे दिए गए हैं एक <clears throat> ये भी अच्छा क्वेश्चन है। ये बॉर्डर चेक पोस्ट, मतलब एक बॉर्डर पर चेक पोस्ट है, स्टॉप एवरी पैसेंजर वैन, मतलब सारे पैसेंजरों को वहाँ रोक दिया जाता है। Which one of the following producer applied, वहाँ पे कौन सा प्रोड्यूसर जो होता है, रूल्स होता है, अप्लाई होता है। सिंपल रैंडम सैम्पलिंग और स्ट्रैटिफाइड सैम्पलिंग और cluster sampling and complete enumeration. तो इसमें से कौन सा यूज होता है? तो आपसे बता दें कंप्लीट इन्यूमरेशन यूज होता है। नेक्स्ट है the best method of the best method of sampling is random sampling because, माने सबसे सैम्पलिंग का बेस्ट मेथड कौन है जिसमें रैंडम सैम्पलिंग यूज होता है, क्योंकि उसके पीछे रीजंस दे रहे हैं 32 number. It is less expensive, it is time saving, it is labour saving, the selection of unit is unbiased. तो यही ऑप्शन हमको सही दिख रहा है, the selection of unit is unbiased. ठीक है, 33 नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि sampling method is not appropriated appropriated for studies, मतलब सैम्पलिंग मेथड स्टडी में हम क्यों नहीं ज़्यादा यूज़ करते हैं, उसके पीछे रीजन दिया गया है कि population size is very small, ये रॉन्ग है। हाई, क्योंकि पॉपुलेशन साइज तो बहुत बड़ा होता है। High degree of accuracy is expected, ये भी रॉन्ग दिख रहा है। द सॉरी ये रॉन्ग नहीं है, एक तरह से नॉट पूछा है यहाँ पे ना, तो नॉट होगा तो ये सही होगा, ये भी सही होगा। The unit are non homogeneous, ये भी सही होगा, ऑल ऑफ दिस सही होगा इसमें। अगला क्वेश्चन है 34 नंबर कि nowadays mix sampling method is very popular because, जो मिक्स सैम्पलिंग मेथड है ये काफ़ी पॉपुलर है, ठीक ना, आजकल के ज़माने में, आखिर क्यों है? उसके पीछे रीजन दे रहा है कि इसमें कि individual influence is reduce in it, it has the properties of both deliberated sampling and random sampling. अगला कह रहा है it represent the different stage of the population. ये तीन ऑप्शन दिए हैं, तो तीनों ऑप्शनों में एक दिया है ऑल ऑफ एबव दिया गया, तो इसमें सही ऑप्शन बी दिख रहा है। बी में क्या है, it has the properties of both deliberated sampling and random sampling, ये ऑप्शन सही है, ऑप्शन बी होगा।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Random sampling is also known as, मतलब रैंडम सैम्पलिंग को हम और भी नाम से जाना जानते हैं। वो नाम कौन-कौन से दिए गए हैं? प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग और <clears throat> deliberated sampling, cluster sampling, census method. तो इसका सही ऑप्शन है प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग है। अगला क्वेश्चन कह रहा है which sampling method, which sampling method is appropriate in case of heterogeneous population. अब देखिए कौन सा सैम्पलिंग का मेथड है जो हेट्रोजेनियस पॉपुलेशन में इसका यूज हो जाता है। रैंडम सैम्पलिंग और स्ट्रैटिफाइड सैम्पलिंग यही यूज होता है, स्ट्रैटिफाइड सैम्पलिंग। तो बी ऑप्शन सही था इसका। 37 नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि statistics material can be divided into, मतलब स्टैटिकल जो हमारा मटेरियल है, स्टैटिक्स का जो मटेरियल है कैन बी डिवाइडेड इनटू, मतलब इसके मटेरियल को कितने पार्ट में डिवाइड किया गया, 2, 1, 3, नॉन ऑफ दिस। तो सही इसका ऑप्शन होगा 2 पार्ट में डिवाइड किया गया। अब वो कौन-कौन से हैं देखते होंगे, सिंगुलर प्लूरल जानते ही होंगे, एक वचन बहुवचन, ऐसे भी कह सकते हैं उसको, प्राइमरी डाटा सेकेंडरी डाटा में भी इसको यूज एक तरह से माना जा सकता है। 38 नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि ये research scholar evaluates agriculture work in a village, the evaluation is based on, मतलब एक रिसर्च स्कॉलर है एग्रीकल्चर वर्क माने किसी विलेज के एग्रीकल्चर वर्क के बारे में इवेल्युएट कर रहा है, तो वहाँ पे वो कौन सा वो डाटा होगा। जैसे आप ही है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए किसी विलेज में गए और एग्रीकल्चर वर्क के बारे में भी आप क्या नाम इवेल्युएट कर रहे हैं, तो वैसे कलेक्ट किए गए डाटा को हम किस नाम से जानते हैं, primary data, secondary data, both, none of these. तो इसका सही ऑप्शन है प्राइमरी डाटा, क्योंकि प्राइमरी डाटा होता है कि फर्स्ट टाइम जो भी इन्वेस्टिगेटर सेल्फ या किसी के माध्यम से कलेक्ट करता है वो प्राइमरी डाटा हो। सेकेंडरी डाटा का मतलब कोई भी पब्लिश किया हुआ बुक से हम कोई भी मटेरियल लेते हैं वो पब्लिश, सेकेंडरी डाटा होता है। ठीक इसी तरह है next question 39, government publication is, कोई भी पब्लिकेशन हो, चाहे गवर्नमेंट पब्लिकेशन हो चाहे प्राइवेट पब्लिकेशन हो, वो हमेशा सेकेंडरी डाटा होता है, क्योंकि जो डाटा पहले से कलेक्ट किया गया है उसके अकॉर्डिंग हम कोई डाटा कहीं यूज करते हैं उस डाटा को तो सेकेंडरी डाटा हो। और फर्स्ट टाइम जो डाटा कलेक्ट करते हैं उसे प्राइमरी डाटा कहा जाता है। नेक्स्ट कह रहा है 40 number, the data collected by the investigator himself is called, मतलब जो इन्वेस्टिगेटर के द्वारा जो डाटा कलेक्ट किया जाता है उसे हम प्राइमरी डाटा कहते हैं। एक इक्वेशन दिया गया है, एरर्स का है, Error is positive when when A is equal to actual value, I is equal to estimated value. तो यहाँ पे कौन सा इक्वेशन सबसे बेस्ट होगा, सटीक होगा? तो ये ऑप्शन ए होता है, ए ग्रेटर देन ई। ठीक इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है कि relative error is measured by, relative error किससे मेजरिंग किया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन होगा A minus E upon E, ठीक ना, ऑप्शन बी सही होगा। इसको एग्जैक्ट याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the difference between actual value and estimated value of an item is called, मतलब एक्चुअल वैल्यू और एस्टिमेटेड वैल्यू का जो डिफरेंस होता है उस डिफरेंस को किस नाम से हम जानते हैं? उसको मिस्टेक कहा जाता है, स्टैटिकल एरर कहा जाता है, अप्रोक्सीमेशन कहा जाता है, नॉन ऑफ दिस कहा जाता है। तो सही इसका ऑप्शन है स्टैटिकल एरर्स कहा जाता है, तो ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि the process of converting the complex value into simple and conscious value is called. The process of converting the complex values into simple and conscious value is called. Approximation है, मिस्टेक है, स्टैटिकल एरर है और बेसिक एरर है। इसमें से कौन सा एरर इसको कहा जाता है? तो ये अप्रोक्सीमेशन एरर कहा जाता है, ऑप्शन ए सही। फिर है the difference between the difference between actual value and estimated value determine, मतलब एक्चुअल वैल्यू और एस्टिमेटेड वैल्यू <coughs> का जो डिफरेंस है उसको डिटरमाइन किया जाता है एब्सोल्यूट एरर में, रिलेटिव एरर में, एब्सोल्यूट एंड रिलेटेड एरर में, नॉन ऑफ दिस। तो सही ऑप्शन है इसमें एब्सोल्यूट और रिलेटेड एरर दोनों में किया जाता है, क्योंकि स्टैटिकल जो एरर्स होते हैं वो एक्चुअल एरर्स, एक्चुअल वैल्यू और एस्टिमेटेड एस्टिमेटेड जो वैल्यू होता है दोनों का डिफरेंस होता है, उसे स्टैटिकल एरर कहा जाता है। और जो स्टैटिकल एरर होते हैं वो दो ही टाइप के होते हैं, एक एब्सोल्यूट एरर होता है और एक रिलेटिव एरर होता है। तो वह यदि पॉजिटिव आता है तो एब्सोल्यूट और यदि नेगेटिव आता है तो रिलेटिव एरर कहलाता है। आगे बढ़ते हैं 46 नंबर। 46 नंबर में कह रहा है फॉर द डिस्क्राइब सीरीज, ध्यान दीजिएगा सीरीज थ्री, थ्री टाइप के होते हैं, individual, describe and continuous. For the describe series more suitable class interval are exclusive, inclusive, both the above. तीन ही ऑप्शन इसमें दिए गए हैं, तो बताइए कौन सा होता है। Discrete series more suitable class interval, बताइए तो इसमें सही ऑप्शन आपका दिख रहा है ऑप्शन बी इंक्लूसिव सीरीज। ठीक इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है कि when both lower and upper, when both lower and upper limit are considered which class are called, मतलब जिसमें अपर और लोअर लिमिट दोनों को कंसिडर किया जाता है वो कौन सा क्लास कहलाता है, inclusive, exclusive, inclusive, mid value and cumulatives. तो वह आपका कहलाता है कौन सा, इंक्लूसिव। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कर रहा है कि which is not a type of statistical table from the following, मतलब स्टैटिकल टेबल कौन सा नहीं है, कौन उसके टाइप्स नहीं है, individual, discrete, continuous and sine. तो सही ऑप्शन है साइन, क्योंकि <clears throat> स्टैटिकल टेबल्स है या स्टैटिकल सीरीज समझिए वो हमारे तीन ही टाइप के होते हैं, इंडिविजुअल, डिस्क्रीट एंड कंटिन्यूअस। चौथा ये साइन टाइम नहीं होता। और लास्ट के दो क्वेश्चन हमारे दिए गए हैं कि during classification data is around, uh, arrange in, during classification, uh, classification data is arrange in, मतलब जो हमारा क्लासिफिकेशन ऑफ डाटा वो कैसे अरेंज किया जाता है, डिफरेंट रो में और डिफरेंट कॉलम्स में, डिफरेंट कॉलम एंड रो में, and grouping and related fact in different classes में। तो सही इसका ऑप्शन क्या होगा भाई, grouping and related fact in different classes में उसको क्या किया जाता है, अरेंज किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है in a table handling, in a table handling of a column is known, उस कॉलम को किस नाम से जाना जाता है टेबल हैंडलिंग कॉलम को, तो दिया गया है caption, sub, stop, subject and body. तो सही ऑप्शन इसमें से दिया गया है कैप्टन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इस तरह आपका 50 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। ये लेक्चर कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और भी किसी टाइप का आपको लेक्चर चाहिए, MCQ क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट ज़रूर करिएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड में ज़रूर शेयर करिएगा, क्योंकि इंग्लिश वर्जन का ये वीडियोस बहुत कम ही मैंने अपलोड किया है। यदि आपका रिस्पांस अच्छा रहा तो इसी तरह और भी आगे बहुत सारे वीडियो लेके लाएंगे। ठीक है, तो ठीक है, फिर नेक्स्ट लेक्चर में बहुत जल्द ही मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।